हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए एक नए जॉब अपडेट की। तो देखिए, भारतीय डाक विभाग की ओर से हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी निकाली गई है। इन वैकेंसी पर अप्लाई करने के लिए क्या Education Qualification रहने वाला है और इन वैकेंसी पर आप कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, इन सब की पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, हिमाचल प्रदेश पोस्टल सर्कल की ओर से ग्रामीण डाक सेवक की सात सौ सत्तावन वैकेंसी निकाली गई है। यदि हम category wise number of vacancy की बात करें तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 323 vacancy, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए 78 vacancy, ओबीसी के लिए एक सौ बासी vacancy, एससी के लिए 131 vacancy और एसटी के लिए 43 vacancy. Pay scale, तो देखिए भारतीय डाक विभाग की ओर से दस हजार प्रतिमाह वेतनमान दिया जाएगा। Education Qualification, जिन कैंडिडेट ने टेंथ पास किए वे सभी इन पदों पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, तो देखिए इन पदों पर अप्लाई करने के लिए एज लिमिट 18 से 40 वर्ष रखी गई है। Application fee for unreserved OBC economical weaker section male candidate के लिए एप्लीकेशन फी है hundred rupees. For all female SC ST और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं रखी गई है। Important date, तो देखिए आप इन पदों पर 6 जून 2019 से 5 जुलाई 2019 तक अप्लाई कर सकते हो। जॉब लोकेशन, तो देखिए आपका जॉब लोकेशन हिमाचल प्रदेश में रहने वाला है। Selection procedure, तो देखिए यदि हम Selection procedure की बात करें तो आपका सिलेक्शन इन पदों के लिए आपकी टेंथ में ली गई परसेंटेज के आधार पर किया जाएगा। तो देखिए यदि आपकी टेंथ में अच्छी परसेंटेज है तो आप इन पदों पर अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए ये थी पूरी जानकारी हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए एक नए जॉब अपडेट की। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.